तोर विशे दिदि गल्वत कर लिए एक हो सकुषी है देनल तोड़ी मुलाकत करवाद लेग। अज असी जेस विशे दिदे गल्वत कर रहे हैं पारत विच जात विवस्था जाट पात टे ना दे उते जाद दे ना दे उते बहुत कुछיה पारत दे विच शुन्दा पिशले समय विच रहा ते अज भी हो रहा ते ए जादपात सिर्फ पारत तक ने रही सगों इस्थे जदो सी कैनेडा अमेरिका दे विच आके वसे हैं एक व्यक्ति अपने आपनों वड़ा समय दा स्मेर समय दा दुझे व्यक्ति नूँ ओ छोटा समय दा सिर्फ ए विच होया बहुत सारी यहां उदा आर्ना मिल दी हैं जिनना लोका ने इस जादपात दे विच निकल के बहुत वड़े-वड़े कम कीते एस जादपात में तोड़न दी कोशिश कीती तोड़े अभी दुनिया विक्संदेश जिता कि जड़ा इंसान इस तरती दे जनम लई ओ ब्रबर दा है उनों ब्रबर दे कार मिलने चाहिए दे आ ए मनुखी दे कार दे कटो कटो दे मुड़ले दे कार मुझ जरूर में पर किसे थां दे उते रंग दे ना दे उते किसे थां दे जात दे ना दे उते मनुख मनुख दे ना बड़े लंबे समय तो वित्करा करदा पार दे विछ जातपात विवस्ता इदा एक की है कमा दे दा आर्पे बंडी गई शी की एदा कारंग सी पिछे एदा लॉजिक की है यह आज दे वेलेज की तुसी जस्टिफाई कर दे हूं यह खतम किद्दा कीता जा सकता की रेजरवेशन इदा हल हो सकती है जा जडियां कही ब्रह्मन वादे खलाफा की ए ब्रह्मन वादे खलाफा जा ब्रह्मन वादे खलाफा ब्रह्मन या ब्रह्मन वादे विच की फर्क है यह बहुत सरी यह गल्ला ने जेना दे उते इसी विचार भी करना चाहने है तोड़े विचार भी इसी प्रोग्रम विच करना चाहने है तरह दिनार नाव एक शक्सिये दिनार तोड़ी मुलाकात करवोनी है डक्टर कौशल पवार दी कहानी ओ ये तो पहला कि उने बरे गलवत करी है शी लो दिल्ली उनिवर्स्टी देख कॉलीजे विच्छ संस्कृत पड़ा रहें हैं संस्कृत क्यों पड़ा रहें हैं ये चाहिए पर दे टीचर ने उदे एश करके थपड़ मार देता कि तरी जाद शोटी है तो जाके गंदगी चक संस्कृत पड़ना तेरा कम नहीं है वो थपड़ते ओजलालत है उन्हें उस दिने तैक कर दिता कि जा उन्हें अपने उस दे आपके थपड़ता जवाब बहुत वादी कानफरेंस हो रही है वो दे विच खास तोरते चेचे तोरते डाक्टर कोशल पवार नो बुलाया गया वो दे विच जो हिस्सा लेंडिया है इस इना नो बेंटी कीती कि साड़े नार दी प्रोग्राम दे विच हिस्सा पाहूंग उना दी जिन्दगी तो सी कोजी ना कोजी सिखन दा यतन करांगे तो अड़की स्वाल होगे तुसी भी किसी वेली प्रोग्राम दे वेचे शामल हो सकते हो जी एनो डॉक्टर कोशल पवार बहुत बहुत स्वागत है बहुत बहुत नहीं है सबसे पहला सवाल आपके यहां आने का परपस क्या है यू हमने बात की दस तारीक को कास्ट और जेंडर इंस संस्क्रिश्ट अध्यान में जात और लिंग का सवाल क्या है इस विषय पर खुल कर चर्चा हुई उसके बाद फिर मैंने पेपर प्रजेंट ही कि आज ही मेरा पेपर प्रजेंटेशन था उसका भी विषय लगभग यही इसको हम कहेंगे कि क्या शुद्रों को ब्रह्म विध्या पाने का दिकार था एक विष्चलेशन इस पर मैंने आज अपनी बात करी करें तो यह पुरा संस्कृत का एक तरह से पुरा जो दुनिया में जहां संस्कृत पड़ी पढ़ाई जाती है यह फिर जहां-जहां कई ज 600 के आसवास डेलिगेट यहां आई हुए है जिसका कल आखरी दिन है यहां पर वे इसी के लिए मैं आई हुए है आपके आपके संस्कृत क्यों चूज की अपने संस्कृत क्यों पड़ी लिए अभी आपने बताया तो मैं बस इतना ही कहूंगी कि बच्पन में जब हम लोग जब विशे बदलता है तो बच्पन में जो साथ ही होते हैं यह फर जो सहीलिया होते हैं उनके अधार पर हम कुछ चीजे ले ले लेते हैं आपने उस वक्त क्योंकि आपको पता ही होगा अपने बाचित में भी कहा कि मेरे परिवार की जोस्तिती थी वो पड़े लिखे वरक जो समझ पैदा होती भी नहीं कि हमें क्या विशे लेना चाहिए लिग्वा स्था है इंडिया में हर्याना एक में कैथल एक जगे है अदिया में एक गाउं है राजोंद गाउं उसको जाता है और कुक्षेतर और जीन के बीच में पड़ता जाए उर बढ़ बता दूं कि प मेरी सहलियों के साथ ऐसे ही कोशिश की कि चलो मैं भी पढ़ लूँ ऐसाच कुछ नहीं था मुझे नहीं पता था कि यह संस्कृत में है क्या क्यों डिनाय कर दिया जाएगा यह मुझे बिल्कुल जैनकारी नहीं थी तो हम लोग ऐसे ही जब क्लास में जैसे नाम लिखवाय ज लेकिन मेरे टीचर ने जैसे कि आप अपनी बात में ही बता रहे थे कि उन्हों ने इतनी बुरी तरह से रियक्ट किया तो मुझे पहले बार यह एसा क्यों है कि यह मुझे बना क्यों कर रहे हैं और जब कि मैं ठीक ठाक ती अगर बहुत अवल नहीं थी तो कम भी नहीं थी बलकि वो जो लड़कियां जिन्होंने संस्क्रिक्त के लिए अपना नाम लिखाया था उनसे तो ज़्यादा ही ती यह माश्टर जी जानते थे एकदम अपने पसंसा करना चाहूंगी कि महा होशयर भी थी तो मुझे समझ नहीं है कि मना क्यों कर रहे हैं लेकर बाद में आप मनें बता ही दिया है किस तरीके से फिर माश्टर जी ने मुझे एक दम थपड मारते हुए कहा कि तुम क्या करोगी संस्क्रित पढ़के तो मैं तो दूसरों के घरों में गंदी उठाना है महले ही उठाना है तब मुझे लगा कि कुछ तो है इसमें जिसकी वज़े से यह मुझे मना कर रहे हैं तो बस वो दिन और आज का दिन मैंने पीछे मुड़के नहीं देखा हाँ मैंने उस दिन चैलेंज जरूर किया था अंदर ही अंदर कर सकती थी मैं बहुत छोटी थी मैंने उस दर यह ठाना था कि अब मुझे संस्क्रित पढ़नी है और जो मास्टर जी ने पढ़ा वो उससे कहीं गुना ज्यादा पढ़ना है तो वो एक जिद एक तरह से मैं य का अव था पठाने का रहा है क्योंकि मैरे मेरे पहला है शक्का व जी सो कम चाचया बोलते हैंteri को उनको देखाए काओं गाओं में खरूं में कैसे इनके साथ बाइवार किया जा था मुझे आज भी याद मेरे चाच अधै अर हमेरी इन के अपनी ही चार्पाई में बैखे एक आदमी आया प्रकास्ट का मेरे चाचा उठके अपनी ही चारपाई से नीचे बैठ गए तो मैं भी वही बैठी हुई थी मैंने दोनों को देखा है मैंने क्या हो गया करे नहीं राम ने डियोल बना रखी है तब मुझे समझ आया कि कुछ तो अलग है जो औरों से अलग करत फिर मैंने ठाना कि मुझे इसको पढ़ना है और बस फिर मैंने ग्रजिशन की पॉस्ट ग्रजिशन की एंफिल किया दन पीएज़ी की पीएज़ी मैंने जवाला लारी उनुर्ष्टी जे ने उसे किया तो यह सफर रहा है मुझे संस्कृत का सिक्स्त क्लास में आपको से आप सीधे रूप से ना कहके आप उन्होंने तो सीधा कहा ना मुझे तुम पढ़ के क्या करूंगी तुमें तो यही काम करना है यानि कि अम तो पढ़ाई के तो योगे नहीं थी उनको पढ़ना हमें तो पढ़ने की जरूरती नहीं थी क्योंके उनके गरों में काम करना लेकिन उसके बाद देन मैंने फिर बारवी की, बारवी में अलग तरह का डिस्कुमिनेशन था, वो सीधा विशे के साथ जुलता हुआ ना होकर उसके फॉरमेशन बदले कास्ट की, डिस्कुमिनेशन की फॉरमेशन, मुझे आज भी याद है हम लोग जब खेल रहे थे, मेरे तो हमारे जो फिजिकल एजुकेशन के टीचर थे बहुत अच्छे थे बहले थे, लेकिन जो दूसरे हमारे स्टुडेंट थे, वो बहुत मजया कुड़ा थे थे मेरा, मुझे याद है आज भी कि हम लोग मैं गेम कहिला करती थे, डिस्कुमिनेशन तो मेरे ही गाउं के, क् हम लोग तो सिरफ एक ही काम कर सकते हो, पिछे छोड़ दिया, तो यह क्या है, बहुत कम से कम क्योंकि मैं तो बच्पन से ही देखती आ रही थी, तो मुझे समझने में देर नहीं लगती ना कि सामने वाला मुझे क्या बताना चाहरा है, तो फिर मुझे बहुत गुसा आया मैं क्योंकि प्राक्टिस कर रहे थे हम लोग राउंड में डिसकस्त्रो फैंक ने का, तब मैंने उसको बहुत बुरी तरह से दंकाते हुए का था कि मा के पेट से पैदा नहीं होता कोई बच्चा, और अब मैं यह फैंक के दिखा हूंगा, और उसने बल्कि और बत्तमी जी आप नहीं से बोला तो मैंने उसको थपड मारा था मुझे आज भी आद मेरे मास्टर जी भी वही थे तो मेरे मास्टर जी ने बल्कि पूचा कि क्या हुआ था मैंने को उससे पूच के देखो कि हुआ क्या था वही बताएगा तो मैं यह कहना चारी हूंग फिर उसके बाद मैंने ग्रजुएशन किया कैथल से आईजी कोलेज से फिर पोस्ट ग्रजुएशन किया फिर उसके बाद एंफिल तक पहुंची फिर मैं पीएजी तक पहुंची अब बहुत आपका पुरा अधा गंटा मुझे लगता अगर मैं यह बताना शुरू करूंगा इसी में निकल ज का था बिकल संस्कृत का पूरा विभाग लेकिन इतना जरूर रहा है कि मेरा अडिमिशन हुआ मेरी योगता के अधार पे लगाई है या फिर उन्हों ने मुझे एक तरह से उनको जानकरी नहीं रही होगी तो आव यह मैं नहीं कह सकती लेकिन मैं इतना जरूर कोंगी कि मुझे डिस्क्रिमिनेशन नहीं जहलना पड़ेगा क्योंकि उससे पहले मैं एंफिल में जहल चुकी थी मैं मैरे शी दैनने उनस्टी से एंफिल किया था रहा तक से तो रहा तक से आने के बाद फिर में जब दिल्ली पहुंची तो एक बहुत बड़ा सपना मेरे सामने था कि मुझे डॉक्टरेट की डिग्री लेनी है क्योंकि मेरे पिता जी का सपना था कि मैं सबसे उंची डिग्री लो मुझे अंदर से कुट-कुट मेरे अंदर बार चुका था ये कुट-कुट के कि मुझे सबसे दुनिया की सबसे हाइस्ट डिग्री लेनी है पिता जी को पत जिस होस्टल में रहती थी, उस होस्टल में जो मेरी रूमेट थी वो मुझे इतना टोर्चर करते थी कि मैं आपको बता ने सकती आज भी मुझे याद है और सबसे एक महिला होने के नाते भी मैं उस टेम प्रगनेंट थी, मेरा बेटा होने वाला था ऐसी स्थिती में उसने भ ऊधके तो यॉप छेंज करो तो मुझा ओर गुसा आया कि रूम कोई समधानी मैं कचेंज करे शाइटwo VOO माई पुरत औब चेंज किया तूम आप ड़ा मुझे सिधा कचे रेंटको और आक्शन लेने के या एक tools तो आप लास्ट में बल्कि उसने वो आटे का बना के और उसके टील डाल के और मेरे एकदम जहां मैं सोती थी उसके मेरे बिलकुल एकदम सामने रख दिया था ता कि मैं पागल हो जाओं या चोड़के चली जाओं बला आप देखें उसने कोई भी कसर ऐसी नहीं चोड़ी कि मैं यूश्टी चोड़के चले जाओं और सबसे बड़ी बात मेरे अपने ही विभाग में जहां मैं पढ़ती थी मुझे सीधा ही पता चला था कि मेरे साथ क्यों नहीं स्टूडेंट दूसरे बैठते मैंने कभी ध पसंद नहीं करता क्योंकि सबको बता है तुम भंगी हो तुम ऐसी कास्ट से हो जिसके कोई भी बैठना तक पसंद नहीं करता आपके बेंच पे तो मेरे लिए बहुत मतलब एकदम आसमान से दढ़ाम से नीचे गिरने वाली बात थी क्योंकि मैं पूरा जहलती आ रही थी और मुझे यह पता था कि जेनियो जैसी यूनिस्ट्री जाहें बिलकुल एक तरह से बाम पंधियों का घड कहा जाता है, प्रोग्रेसिव लोगों का कहा जाता है, वहाँ अगर इस तरीके का डिस्क्मिनेशन जहलना पड़ेगा, तो पूरे भारत के आप कलपना कर सकते हैं कि किस तरीके का, और यह जादा दोर लंबा दोर नहीं है, मैं सिर्फ 2009 की बात कर रही हूं, आठ की साथ की, 2004 में मैंने डिविशन लिया था, और 2018 चल रहा है, यह तब की हालत है, यह कोई पिछली सदी की बात नहीं है, तब भी ऐसी मानसिक्ता लोगों के बीच में है, मैंन करूं, एक हमारा एक दली समाज का लड़का था, उसने सोने की चैन पहने हुई थी, गाउवालों ने सिर्फ इसलिए पिट दिया उसको क्योंकि उसने सोने की चैन पहने हुई, एक लड़के ने मूच रखी हुई थी, सिर्फ उसकी मूच रखी हुई थी, उसको मारा पिट आपको एक हमारे एक नोजवान के नाम के पिछे सिंग लगा हुआ था उसको सिर्फ इसलिए हमारा पीटा की क्यों लगाया हुआ है मैं आप यह देखें कि किस तरीके से यह चीजे काम करती है पहला एक बीच में जो एक दोर रहा वावसा भीम्रावा मेड करका या फिर जितन लोगों का भी कंट्रिवर्शन रहा है जो थुड़ा प्रोग्रेसिव हैं जो भले कास्ट से ब्राह्मन हो उन्होंने पूरा विरोध किया अब आप देखें ना अगर मैं कोट करूं यह सत्रा सुके दस्शक की बात है पहली बार जब पटवर्धन ने एक महरेश्टर के ब् इसके श्रिकार सिर्फ दलित रहें इसके शिकार बोट देख लिए इस जाती ववस्था के जो एकस से आते हूं अगर वह जाते ववस्था को तोड़ने के उन्होंने सावाल किया या बात की उनको भी सजढा दी गई है कि इसे जाती ववस्ता को तोड़ना और इस पर बात करना एक तरह से बिलकुल मतलब बहुत टेडी खीर है जो इवन जो अपर कास्ट भी अगर जाती ववस्ता को तोड़ने की बात करता तो उसको भी उतना ही धंड दिया जाता है आप देखें ना दलितों को गोड़ी पर है कि वसासिन ववस्ता बनाए रखें ऐसी जगह पर खुद पुलिस वाले की जब शादी होती है उसको गोड़ी पर चड़ने के लिए प्रमिशन लेनी पड़ती है अब बताइए आप आप सब्सक्राइब कि बाद ये मेरे खाल से ये घोड़ी वाली राजस्थान की है और दूसरी हर्याना वाली है जो दुले को घोड़ी पर बरात लेके जा रहा था उसको वहां पर पिटा बल्कि पानिपत के पास के गाओं की है उस गाओं में बल्कि दलितों ने फिर प्लाइन करने के भी कोशिश की लेकिन उसका को शलूशन नहीं निकला ये जितनी भी गटन भी मुझे खराब लगता है शारीरिक असौल्ट किसी के साथ भी होता है शारीरिक हिंसा किसी के साथ भी तो वो निन्दनी है लेकिन इसमें भी हम लोग डिस्क्रिमिनेट करते हैं जब भी दलीत लड़की के साथ होता है तो उनको फाल्तू की बात ने जर आती है लेकिन वह कमाई चुप रहता है तो इसका मतलगिह हुआ कि वो बेटी की सि की बते नहीं होते बैटी तू वह इना किसी की और यह तमाम घटनाओं की अद到底 मैं बतारे हैं और यह वहाँ गटनाओं जो हमारे सामने आती है, media के मादम से, social media के मादम से, और मैंने जितनी आपको गटना हो को जिकर किया, यह सारी के सारी गटना है, main stream के media की है, social media की भी निया है. और इसके अलावा जो नहीं आपाती, वो तो सेंकड़ों के अर्भों की संक्या में होंगी. जितनी आबादी है उतना ही मुझे लगता डिस्क्रिमिनेशन भी है अभी पिछले दिनों देख लिजिए ना एक ओफिसर जो अपरकास्ट का था उसका जो प्योन था वो अपरकास्ट का था वो जब भी उसको पानी पिलाता था उस पानी में थूक के उसको पानी पिलाता था मेरे पास अभी भी मेरे पास भी रखी है उसकी पूरी के पूरी वीडियो तो मैं यह कहना चाहिए हूँ कि अभी पिछले दूनों एक मास्टर जी थे मास्टर जी ने फेस्बूक पे कुछ ब्राह्मन ववस्ता को लेकर लिखा उसको बाकाईदा उसी के गाओं के लोगों ने मास्टर जी को पैर पकड़वाक है पुलिस के सामने पुलिस वालों के सामने पैर पकड़के माफी मांगी उसने इसके लिए तो यह क्या है यह जाती ववस्था का बहुंडा रूप है जो बहुत बदल समाज को मालब एक अम अनवेता की तरफ दोबारे धकेल रहे जंगल राज की तरफ एक तरह से एक ऐसी ववस्था दोबारे से फिर से लागू होने जा रही है जो एक उस समय में रही है जिसमें बाबा साब भीमरा मेड कर ने पगपगर पर सामना किया ऐसी ववस्था जब जोती पाफुले सावितरी भाई फुले ने शिक्षा के दरवाजे महिलाओं के महिले अप्सक्षों थे सांधा रहा हम रखास्त है मुझे कास्था के अज़ाएट थे ह।नी पंधरमा इत्र जोचिजिए थे आतीथि में उत्रश्त क mystery मुझे में ने przyk視्ट्रम्यों कृत्त हो कि मेरे आधतों बहुत पढदने की रही है माना मेर चे मेरा मेरास स्टर श्व इसके अलावा भी हिंदी की आवाजें जो आ रही थी मैगजीन के मादम से हंस जैसे पत्रिकाइन जो दलीत को आवाजों को उठाती थी पैरलेल लिटेचर में में दूसरी मतलब अब जो लिखा जा रहा है उसकी समयदना को या फिर उसका साहनुभोती साहित्य था उसको साथ में वह भी पढ़ रही थी संस्कृत गरंथों का ध्यन भी कर रही थी इन लेखन और लिखित साहित्य के आलावा समाज में जो घट रहा था उसमें भी मैं अक्टिविस्ट एक त साफ साफ कहना जाती हूं कि जब जब साहित्य लिखा जाता है यह सिर्फ संस्कृत के निवाद सभी के साहित्य के बाद कर दें साहित्य जो लिखा जाता है उसके अनुप पूरा समाज चलता हूं मैं ऐसा नहीं मानती अगर मान लिजे किसीने को साहित्य लिखा भी है तो प सभस् practically कर से का जिए ऐसे हम इसी तरह सभस् एक बनियाद करतें जैसे ठीकमित आप क graveyard सब्सक्राइब करते हैं कि अधिए पंजाबी भी समझ जाएगी सर जी बोल सकते हैं अचार, चीक है तो मैंना कि डाला शूत्रा की पारे हिस्सा ना इस तरंगरंथा चाहना मैंना आपड़े मन्सुपृति बीची तुछी दुषी तुषी करें कावटी मुलाखे पढ़के देखो वोदे तिज़ साथ साथ लिखिया थे, कि शूतर नार गिए हो गया था आएंकारना प्रॉपर लॉव है, जी में उसी पिखिया है, तुसी उम्हेरी प्रैक्टिस सानों आच में लिए है, जी आज थोड़ी जी शेहना की लिए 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 पिंज़ा जी पेखिया है, ए ए ने तर्मा जुड़े होया मसला ते जिनी तेर इस दोस्तान मेचे इतु तर्म आपी रदे आएगा, इना और बचारा दो कोई कत्मी नियू जी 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 एखिया है, इना खुड राह इकोई है, एक एह तर्म तर्मा नी कठाय है जान दार, इन एह तर्म ठीन, कि वज इसलाम जी आटे क्रिस्टियन जी वे अपड़ी है प्रोब्लमा थी ताहे सोच हम जी ना कुन बेरे खाना रात अपोई नीजी बड़ी हालतो बन्ता आप बड़ा पिशिंदा थे पर हिम्मत करन थे जिनने बापा साथ दस्यासी थान किता रभी पाड़ना थे ना जी ब्रह्म डाक्टर कोशल पावार साथे नाड़ ने दिल्ली यूनियोसी जी जी संस्क्रेट प्रहूं देने अज़कल यूबीसी जी संस्क्रेट हो रही एक सेमिनार देवेच्छे की नोट स्पीकर वजों आये ने ओना दिन आर गलवात तसी जारी रखते हैं तो अड़ा के विचार वे तो सी जी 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 संस्क्रेट हो रही एक मेर्शल प्रहूंग झाल।